नमस्कार में हुद बांचली मुईत्रा इस्राइल और फिलिस्तीन के बीच जंग सद्यों पुरानी ये कब और कैसे भड़क जाए कुछ कहा नहीं जा सकता 11 दिन लंबे चले हमास और इस्राइल की लड़ाई पर 20 मई को वीराम लगया इस्राइल और हमास सीसफायर पर राजी हो गए लेकिन जब भी इन दोनों देशों के बीच संघर्ष छिड़ता है तो मीडिया की सुर्ख्यों में एक शब्द खूब आता है वो है ग्रेटर इस्राइल अब सवाल उठता है कि ये ग्रेटर इस्राइल क्या है लेकिन ग्रेटर इस्राइल का जो कॉंसेप्ट है अगर वो साकार होता है तो ये नक्षा पूरी तरह से बदल जाएगी पहले तो ये समझेए कि जब किसी शेहर के साथ ग्रेटर शब्द जुड़ जाता है तो उसका मतलब ये होता है कि उस शेहर का विस्तार हो गया यानि अभी तक उस शेहर या देश का जो शेत्रफल था अब वो और ब्रॉड हो गया और बढ़ गया ग्रेटर इसराइल भी ऐसा ही एक एक एक्स्प्रेशन जो वक्त वक्त पर लोगों द्वारा व्यक्त किया गया इस ग्रेटर इसराइल का अर्थ इसाईयों की पवित्र किताब बाइबल और राजनीती से भी जुड़ा है अगर इतिहास में जाकेंगे तो ये पता चलेगा कि इसराइल को ग्रेटर इसराइल बनाने का जो एक्स्प्रेशन है वो अलग अलग लोगों का इस देश के विस्तार से जुड़ा है इसे जियोनिस्ट प्लान फॉर मिडल इस्ट भी कहा जाता है जियोनिस्ट यहूदी लोगों के बीच एक आइडिलोजी और राष्टवादी आंदोलन दोनों जो होली लैंड या फिलस्पीनी शेत्र में यहूदी देश के पुनस्थापना का समर्थन करता हाला कि जियोनिस्ट के समर्थक कुछ इसाई भी थियोडर हर्जल को जियोनिस्ट का फाउंडिंग फादर कहा जाता है हर्जल के मताबिक ग्रेटर इस्राइल का कॉंसेट ब्रूक ओफ इजिप्ट से लेकर यूफरेटिस तक है ब्रूक ओफ इजिप्ट हिब्रू बाइबल के कुछ इंग्लिश ट्रांसलेशन के लिए इस्तमाल किया गया हिब्रू में इसे नाहल मिजरैम यानि रिवर ओफ इजिप्ट कहते हैं जो रूड़िवादी यहूदी हैं उनका ये मानना है कि नील नदी ही नाहल मिजरैम जबकि यूफरेटिस का मतलब फरात नदी से जिसका बेसन एरिया आज के तुर्की, सीरिया, इराक, सौधी अरब, कुवेत और इरान अगर बाइबल की बात करें तो इसमें तीन जगह लैंड ओफ इसराइल या फिर होली लैंड या फिर प्रॉमिस्ड लैंड का भॉगोलिक जिक्र है सबसे पहले इसका जिक्र बुक ओफ जेनेसिस के चाप्टर पंधरा के वर्स 18 से एक किस में दूसरे बार इसका जिक्र डुटरॉनॉमी डुटरॉनॉमी चाप्टर ग्यारा वर्स 24 डुटरॉनॉमी चाप्टर एक वर्स साथ दुब्क आफ नंबर्ज में चाप्टर 34 के वर्स नंबर 1 से 15 और दुब्क आफ एजिकेल में चाप्टर 47 के वर्स नंबर 13 से 20 तक में यहूदियों के लिए यह उनके पूर्वज किंग डेविट और उनके बेटे किंग सॉलिमन की सल्तनत वाला हिस्वा यहूदी जिसे किंग डेविट कहते हैं, मुसलिम उन्हें प्रॉफिट दाउड और किंग सॉलमन को प्रॉफिट सुलिमान कहते हैं अब यह समझें कि ग्रेटर इसराइल के थियोडोर हर्जिल कॉंसेप्ट में रुक ओफ इजिप्ट से लेकर यूफ्रेटिस तक कौन-कौन सा एरिया आएगा यह मैप देखिए, इसमें जो लाल लाइन दिख रही है उसे ग्रेटर इसराइल की बाउंडरी मानी जाती है इसमें फिलस्तीन का पूरा हिस्सा, साउथ लेबनान के सिडान और लिटनी नदी का हिस्सा, सीरिया के गोलान हाइट, दक्षिनी सीरिया का खौरान और दक्षिनी पस्चिमी सीरिया का डेरा करीब करीब इराक का आधा हिस्सा साऊधी अरप और मिस्र का कुछ हिस्सा शामिल है कुछ जियोनिस्ट का मानना है कि इसमें दक्षनी तुर्की का भी हिस्सा शामिल है इस्लामिक स्कॉलर रहे डॉक्टर इसरार एहमद ने अपने निधन से पहले ग्रेटर इसराइल पर बयान देते वे बताया था कि यहूदियों का ग्रेटर इसराइल प्लान क्या है मजभी यहूदी यह कहता हमें ग्रेटर इसराइल बनाना है और greater Israel वो सारे इलाके हैं जो उनकी तारीख में इसराइल सल्तनत का हिस्सा रहे है हद्रत यूसर के दमाने में यहूदी जाकर आबाद हुए मिस्र में जो डेल्टा का इलाका है जर्खेस तरीन इलाका जो है जोख्षन का इलाका वो कहते हैं वो हमारा है कई सो बरस हमारा है सिराइस सीना हमारा है इसमें कोह तूर है जिसमें हद्रत मुसा क्या हम कलाम हुए ल्ला से तौरात मिली इसमें चारीस बरस तक हम बटकते पिरे हैं सिराइस ती है ये यतिहूना फिल्रफ दे अर्वाई नसला फिर फिलिस्तीन तो किळरा हमारी जड़ी पुष्टी जाहिदाद है, जाहीर है फिर ये अरब जो हैं, ये भी मदीने तक हमारा है, मदीने समेट हमारे कभीलें वहाँ थे जासे निकाला मुस्lemانों है पूरा इराक हमारा है, पूरा शाम हमारा है और तुर्की का भी एक लाका है उप्तदाई, मश्रकी जनूबी, वो भी हमारा है ये है ग्रेटर इस्राइल का नक्षा, ये हमने बना रहा है अब सवाल उठता है कि ग्रेटर इस्राइल का ये जो कॉंसेप्ट है और फिलस्तीन में कुछ होता है तो मुस्लिम देश क्यों प्रतिक्रिया देते है अरब देशों को लगता है कि इस्राइल और जायोनी विचारधारा उनकी जमीन पर कब्जा कर लें अरब देशों को ये लगता है कि अमेरिका, फ्रांस और ब्रिटेन जैसे पावरफुल वेस्टरन देश का स्वार्थ की मिडिल इस्ट में छुपा हुआ इसी वजह से वो इस्राइल का खुल कर सपोर्ट करते इन देशों को मुस्लिम कंट्री कॉलनाइजर्स के तोर पर देखते हैं मतलब इन देशों ने अरब देशों की जमीन पर उपनिवेश करने की कोशिश की कॉलनाइजर्स को ऐसे समझी कि जैसे ब्रिटेन ने इस्ट इंडिया कंपनी को भारत में व्यापार करने के लिए भेजा और फिर भारत पर शासन करने लगा फिलिस्तीनियों को उनकी जमीन से हटाया गया जिससे मुस्लिम देश भी नाराज है फिलिस्तीन और दुनिया भर के मुस्लिमों में एक धार्मिक कनेक्शन भी है और यह कनेक्शन है जरुसलिम से लेकर खास कर ओल्ड जरुसलिम जिसे एस्ट जरुसल कहा जाता है एस्ट जरुसलिम में ही बैतुल मुकदस है ये पूरा कमपाउंड जो दिख रहा है ये पूरा बैतुल मुकदस है बैतुल मुकदस एक अर्बी शब्द है जिसका मतलब होता है पवित्र घर मुस्लिमों के बिलीफ के मुताबेक ये अल्ला का दूसरा घर अल्ला का पहला घर सौधी अरब के मक्का शहर में स्थित काबा मक्का मदीना के बाद इसे मुस्लिमों के लिए तीसरा सबसे पवित्र स्थान माना जाता अभी दुनिया भर के मुस्लिम काबा की तरफ रुख करके नमास पढ़ते थे और यहूदियों के लिए पवित्र मानी जाने वाली वेस्टन गॉल भी इसी से लगी हुई मुस्लिमों का ये भी अकीदा है कि अपनी जन्नत की यात्रा से पहले करीब एक लाख चौबीस हजार प्रॉफिट्स को इसी मस्जद अल-अक्षा में नमाज पढ़ाई गी इसका धिक्र कुराण की सत्रहई सूरہ अल-असरा की पहली आयत में मौझूद है इस आयत में प्रॉफिट मुहम्म्मद की मक्का से जरूसल की नाइट जन्नी का धिक्र है इस आयत ये शलोप में कहा गया है कि आल्ला ने रातोरा अपने बन्दों को मजजद अल-हरां Friends खाने काबा से Masjid-ul-Aqsa तक की सैर कराई Masjid-ul-Aqsa के बाद Prophet Muhammad ने जन्नक की आत्रा की जोसे Muslim Believe के अनुसार मेराज कहा जाता Doom of Rock के नीचे वो चटान में जिसपर चड़कर Prophet Muhammad ने स्वर्द की आत्रा की ती इसे कुबबत अस सख्रा भी कहा जाता इस धार्वी कनेक्शन के अलावा जो एक बात और है वो ये है कि जतने भी वेस्टरन पाउरफुल देश हैं अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन और रश्या ये हमेशा इसराइल के पक्ष में बात करते हैं उनके लिए फिलिस्तीन लोग एक नौन एंटिटी बन गए आसान शब्दों में कहा जाए तो इन देशों के सामने फिलिस्तीनी मुस्लिमों की कोई वैल्यू नहीं अब मुस्लिम देशों को लगता है जब वेस्टरन देशों के सामने फिलिस्तीनीों की कोई वैल्यू ही नहीं तो वो इनकी समस्या कितनी इमानदारी से सुलचाएंगे ये तो हुई greater Israel concept और ये concept मुस्लिम देशों को क्यों नहीं बरदाश अब बात करते हैं कि आज के दौर में ये संभव है कि इसराइल खुद को इतना फैला ले कि वो छे से साथ देशों की जमीन पर कबजा कर ले जियोनिजम आइडियोलोजी को मानने वाले कहेंगे हाँ बिलकुन मुम्किन इस मैप को देख कर भी कहा जा सकता है कि हाँ ये मुम्किन है कि इसराइल का greater इसराइल का सफना पूरा हो जाने लेकिन नहीं अभी का जो greater इसराइल का कॉंसेप्ट है वो कुछ और है वो कॉंसेप्ट है इस मैप से जुड़ा हो यानि इसराइल और फिलस्तीन से जुड़ा हो यानि इन सारी जमीनों पर इसराइल का कबसा इसराइल और फिलस्तीन के बीच की ये समस्या बहुत पुरानी सवाल ये है कि इसका हल क्या या फिर ये कि इसका हल कैसे निकले इस समस्या का हल निकालने के लिए दोनों देशों को साथ आना होगा इस्राइल और समर्थक पस्चमी देशों को फिलस्तीन के खिलाफ गैर आफ्रामक्ता नीती के प्रस्ताफ के साथ आगे आने की जरूरत है फिलस्तीनियों को भी ऐसा ही करने की जरूरत है दोनों देशों के बीच बातचीत का रास्ता खुलना जरूरी है जैसे साल 1976 से पहले था